नमस्कार, मेरा नाम himanshu dhawan और ये video varicocele के पेशेंट के लिए है। इस video में मैं एक रिपोर्ट भी शेयर करूंगा और एक मिथ को भी क्लियर करूंगा जो हम varicocele के पेशेंट्स में अक्सर सुनते हैं और इस बारे में डॉक्टर्स और क्या उनको समझाते हैं या उनके आसपास की जो सोशल लाइफ है वो उनको क्या बोलती है। सबसे पहली चीज़ की जो आज रिपोर्ट है वो है बेसिकली एक पेशेंट थे हमारे, वो उनको bilateral varicocele था। बेसिकली वो bilateral varicocele आज की डेट में दो महीने का उन्होंने treatment कंटिन्यू किया और उसके बाद वो आज बिल्कुल ठीक है। उनको दो प्रॉब्लम थी साथ में, epidermal cyst के साथ साथ उनको varicocele की प्रॉब्लम थी। Epidermal cyst का साइज़ भी छोटा हुआ है, साथ साथ उनका जो varicocele बेसिकली जो bilateral varicocele था वो आज की डेट में नो varicocele सीन दिखा है रिपोर्ट में, जो करंट रिपोर्ट आई है। तो इस चीज़ को हम समझते हैं, जानते हैं, क्योंकि varicocele की बहुत से पेशेंट्स यही समझ पाते हैं कि वो सिर्फ सर्जरी से ही ठीक हो पाता है, सर्जरी के अलावा उसका कोई और ऑप्शन नहीं है। बट हम Ayurveda को इस हद तक ले जा चुके हैं कि वो आज की डेट में आपके ब्लड फ्लो को सही डायरेक्शन दे सकता है, आपके ब्लड फ्लो को सही कर सकता है, जिसकी वजह से जहां पर भी varicocele डेवलप हुआ है उसकी नसों को ठीक कर पाए, वहाँ का जो डायमीटर है उसको ठीक कर पाए। और इसके साथ साथ जो varicocele के पेशेंट हैं, मोस्टली हम उनमें कुछ केसेस ऐसे भी देखते हैं जिनको varicose vein की भी प्रॉब्लम्स होती हैं। उन्होंने कभी एक्सरसाइज नहीं की, उन्होंने कभी कुछ अलग से परफॉर्म नहीं किया, एज इन कोई रनिंग नहीं करते, ऐसे कोई साइकिलिंग नहीं करते, इवन उनका कोई जिम से कोई नाता नहीं था, बट उनको varicocele डेवलप हुआ। बट उनकी बॉडी में हम ये ज़रूर देख पाते हैं कि उनको varicose vein की प्रॉब्लम हुई है। अब varicose vein की प्रॉब्लम बहुत जगह से आ सकती है, varicocele की प्रॉब्लम भी बहुत जगह से आ सकती है, जैसे कि Genetic Disorder ना हो। अगर Genetic Disorder आपकी फैमिली में किसी पेरेंट्स में किसी को भी बैकग्राउंड में या उनके दादा दादी को भी कभी ये दिक्कत होती है तो ये शायद आपकी बॉडी में रिफ्लेक्ट हो गई है, ये चीज़ आपकी बॉडी में आ गई है। और सेकंड कि आपकी जब development स्टेजेस हुई, development स्टेजेस में कभी कोई इंजरी हुई तो मे बी शायद वो डेवलप हो गई, या मे बी आपकी कोई इंजरी भी नहीं हुई बट development के स्टेजेस में कुछ ऐसी जगह पर आपके ब्लड फ्लो का खुद ही रोटेशन घूमना चालू हो गया, अंदर ही, नसों के अंदर ही, जहाँ पर उसने आपकी नसों को मोटा कर दिया और वहाँ पर वो ब्लू कलर का या पर्पलिश कलर की आपको दिखने चालू हो गई। तो बट हम varicocele और varicose veins को दोनों को क्योर कर सकते हैं, दोनों ट्रीटेबल हैं और curable हैं। ये ज़रूरी नहीं उसके लिए हमें सर्जरी करवानी पड़े। और जहाँ तक हमारे पास केसेस आते हैं, सर्जरी के बाद भी ये प्रॉब्लम उनके साथ बनी रहती है, क्योंकि वो root cause पे वर्क नहीं करते। बट हम Ayurveda में root cause पे वर्क किया जाता है, उसकी जड़ को ख़त्म किया जाता है, तभी वो आपको बार बार आपकी बॉडी पे रिफ्लेक्ट नहीं करता।
क्योंकि सर्जरी में हमने देखा कि एक बारी सर्जरी हुई, उसके बाद फिर रिफ्लेक्ट हो रही है। सर्जरी के बाद तो थोड़ा टाइम सही रहा, उसके बाद फिर वही प्रॉब्लम वहीं पे जनरेट होनी चालू हो गई है, पेन करती है और अलग से सिम्टम्स आपको दिखाई देते हैं पड़ते हैं varicose vein और varicocele में। बट इन केस में आपको दिक्कत सर्जरी के बाद ज़्यादा लगती है, क्योंकि वहाँ पर pain as in compare to पहले से ज़्यादा हो रहा होता है। और अगर हम इसको Ayurveda पे जाते हैं तो वो treatment थोड़ा लंबा ज़रूर है, बट treatment से आपको परमानेंट राहत मिल जाती है, क्योंकि वो root cause को ख़त्म कर कर आपकी बॉडी की नसों को दोबारा फूलने से रोक देती है। और इसके साथ साथ एक myth होती है, वो इसके अलावा varicocele के पेशेंट्स जो हमारे पास आते हैं उनके माइंड में ये बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं कि इस दौरान मैं सेक्स कर सकता हूँ या इस दौरान मैं sexual intercourse या शारीरिक संबंध बना सकता हूँ, नहीं बना सकता। देखो, एक ये myth है कि varicocele के पेशेंट की एरेक्शन में या एरेक्टाइल प्रोसेस में एज सच varicocele से कोई दिक्कत नहीं आती, क्योंकि varicocele आपकी टेस्टिस की तरफ जाने वाली नसों के ब्लड फ्लो में दिक्कत है, ना कि आपकी एरेक्शन वाली साइड पे कोई दिक्कत है। कुछ रेयर केसेस होते हैं सच जहां पर varicocele की वजह से आपको एरेक्टाइल होने में दिक्कत है, बट बहुत सारे एज सच केसेस बिल्कुल ठीक होते हैं। उनको माइंड जो है वो एज सच परफॉर्म करता है या एज सच वो माइंड से इस तरीके से सोचते हैं कि varicocele है तो शायद सेक्स करने में उनको दिक्कत आ रही है या उनको एरेक्टाइल होने में दिक्कत आ रही है। बट ये एक तरीके के myth है, वो आपका एक भ्रम है जो आपके माइंड में चल रहा होता है, इसके अलावा कुछ नहीं। अगर आप varicocele के पेशेंट हैं तो आप अपने शारीरिक संबंध आराम से बना सकते हैं और इवन sexual intercourse को एंजॉय भी कर सकते हैं। बट यहाँ पर एक myth को हम एक ठीक करते हैं कि अगर आपको varicocele है तो ज़रूरी नहीं कि आपको Erectile dysfunction की प्रॉब्लम हो। सो, अगर आप varicocele के पेशेंट हैं और अगर आप ये सोच रहे हैं कि मेरे को varicocele और शारीरिक संबंध मुझसे नहीं बनाने चाहिए या बनाते हो तो आपको ईडी जैसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो उसके ऊपर एक अपने आप को सोचो कि आप इस तरीके से क्यों परफॉर्म कर रहे हो, किस चीज़ से डर रहे हो, किस चीज़ की आपको दिक्कत लग रही है। अगर उस बारे में आप सोचोगे, समझोगे तो शायद वो चीज़ आपकी ठीक हो जाए, क्योंकि आधी Erectile dysfunction की प्रॉब्लम आपकी माइंड से स्टार्ट होती है, ना कि आपके पेनिस से। समझिए इस चीज़ को। अगर ईडी की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो तो कॉज ऑफ अपने माइंड से करते हो मोस्टली केसेस में, और बाकी आपकी जो पेनाइल एक्टिविटी होती है या जिसे हम पेनिस बोलते हैं उससे नहीं करते हो। उसको चेक करने का सबसे बढ़िया सोर्स क्या है कि अगर आप सुबह के टाइम यूरिनेशन करने जाते हो, अगर उस टाइम आपके इरेक्टाइल जो होता है, एक्चुअल पेनिस जो है अगर इरेक्टाइल फॉर्म में होता है तो इट मीन्स कि आपको ईडी की प्रॉब्लम नहीं है। और अगर वहाँ पर ईडी की प्रॉब्लम अराइज हो रही होती है तो आपको सुबह यूरिनेशन करते वक्त कोई इरेक्टाइल नहीं होगा, अगर होगा तो बहुत लो इरेक्टाइल होगा, तब हम एक समझ सकते हैं कि हाँ वो एक ईडी की प्रॉब्लम है। सो, अगर आपको किसी के बारे में जानना हो, varicocele के बारे में जानना हो या varicocele का एक Ayurvedic treatment होता क्या है उसको समझना भी हो, तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं, मेरी टीम से बात कर सकते हैं और अपने आप को एक स्टेबल कंडीशन में ला सकते हैं एज इन नो varicocele या नो varicose vein, और इवन अपने माइंड को भी एक सीधी स्पार्ट जगह लगा सकते हैं एज़ कंपेयर टू जो आपके माइंड में भ्रम चलता है Erectile dysfunction के लिए varicocele के साथ रिलेटेड, उस चीज़ को भी आप कवर कर सकते हैं। और अगर आपको ये video पसंद आई हो तो please like share bell icon दबा दीजिएगा। Thank you and thank you very much.